प्यारे जहार खंडवासियों जहार धर्ति आबा बिर्सा मुंडा वीर सीधु कानु जैसे अनेक वीर सपूतों के बलिदान से सिंचित जहार खंड के हिर्दय अस्थली संथाल प्रगाना के पावन घूमी में से मैं समस्त जहार खंडवासियों को भातरवें गणतंत दिवस के हार्दिक सुबकामनाय देता हूं तथा अभिनंदन करता हूं सम्यधानिक स्वद्रत्ता के परिवर्तन का यह दिन समाजिक आर्थिक और राजनितिक न्याय के लक्ष को प्राप करने का संकर्व दिवस है राष्ट की एकता और अखंड़ता को अक्षुन रखते हुए समस्त नागरीकों को विकास के समान आउसर उपलब्द कराना हमारे समिधान की मूल भावना है आज इस सुबह सर पर मैं नमन करता हूँ राष्ट पिता महात्मा गांधी पंडित जुहालाल नहरू डॉक्टर राजंदर परसाद नेता जी सुबह संद्र बोस बाबा सहब भीमरा अम्बेदकर जी मौलाना अबूलकला मजाद सरदार बल्लब भाई पटेल जैसे रास्ट निर्माताओं को जिनोंने अपने त्याग बलिदान दूरदर सिता से हमारे लिए ऐसे माग प्रस्त किया जिस पर चल कर हम एक मजबूत लोकतंत्र गंडराज के रूप में विस्पटल पर अस्थापित हो सके हैं हमारे समयधानिक मुल्यों एवंग महान लोकतंत्रिक परंपुराओं की ही देन है कि गाओं गरीब किसान मजदूर भाईयों के आसिरुआत से लगबग एक वर्ष पहले एक मजबूत एवंग जन्पिरिये सरकार का गठन हुआ इस सरकार का मुख्या होने के नाते मुझे आपके सपनों और अखांचाओं को पूरा करने के जिम्मेदारी है और मैं आपसे हर वादे को निभाने के लिए वचनबद भी हूँ जार्खंड और जार्खंड असमीता मेरे लिए सरपरी है समाजिक नियाय के साथ एक ससक्त और विक्सित जार्खंड के निर्मान के संकल्ब को लेकर मैं पूरे निस्टा और तत्परता से काम कर रहा हूँ और मुझे इसमें आप सबों का भरपूर सहयोग मिल रहा है हम सब जानते हैं कि विगत एक वर्स हमारे लिए कठिन वर्स रहा है इस दोरान हमें कई तरह की चुनावतियां और समस्याओं का सामना करना पड़ा करोना महामारी से उत्पन परिस्टियों से निपटने के लिए हम हर मुर्चा पलड़े आप सबों की मेहनत का ही परतिफल है कि करोना महामारी कुनियंतरन करने में हमें सफलता प्राप्त हुई है इस दोरान राज सरकार ने कई ऐसे निर्णे लिये जिसका सराना देश बर में हुई है चाय तेलंगना से राची के लिए चलने वाली देश की पहली सरमी के स्पेसल ट्रेन की बात हो या दूर दराज राजों से फसे मजदूर भाईयों को एरलिफ्ट कराकर सकुसल घर वापसी की बात हो हमारी सरकार ने हर कदम पर संबेदन सिल्टा एवंग परतिबदता का परिचय दिया है या इस बात का पुक्ता परमान है कि राज के अंतिम व्यक्ति हमारी सरकार की प्रातिमिक्ता में सबसे उपर है कुरोना महमारी के विरुद लडाई में नया वर्स हमारे लिए नई उमीद लेकर आया है दिनांग 16.21 को COVID-19 टिका करन का सुबारम राज के 48 केंद्रों पर किया गया है COVID-19 से बचाव नियंतरन एवंग समुचित तरीके से टिका करन हेतु जिला अस्पताल के समुद एवंग समुदाइक स्वास्त केंद्रों में टिका करन का गठन किया गया है निधारित S.O.P के अनुसार चरनबत तरीके से राज में टिका करन अभियान चलाये जा रहा है इसमें कोई दोराय नहीं है कि पिछले एक वर्ष के दोरान इस वेस्वीक महामारी ने हमारी समाजी आर्थिक ताने बाने को नुकसान पहुचा कर विकास की गती को अवरोद किया है विकास की गाड़ी को अपने ट्रेक पर लाकर उसे गती परदान करानी की चुनोती स्विकार करते हुए विगत 19 दिसंबर को सरकार ने पर्थम वर्ष गाड़ के अउसर पर हमने कई महत्पूर्ण योजनाओं की नीतियों की शुरुवात की किसानों के लिए किये गए वादे पूरा करते हुए हमारी सरकार दोरा जारखन राज किर्सी रिन माफी योजना का सुबारम किया इस योजना के तहट 50,000 रुपे तक का बकाया रासी माप किया जाएगा इस योजना के कारियन में दो हजार करोड रुपे की रासी खर्च होगी हमारी मेहनत कर किसान दिन राद मेहनत कर फसल लुगाते हैं परन्तु प्रकृतिक विबदा के कारण कई बार उनकी फसल को नुक्सान होता है तता ऐसे परिस्तिती में किसान अपने आपको आसाहय महसूस करते हैं अता किसानों को राहत पहुचाने के लिए हमारी सरकार ने जार्खन राज फसल राहत योजना के नाम से एक नई योजना सुरुवात की इस योजना के तहट किसी भी प्रकृतिक आपदा, प्रकृतिक दुरगटनाओं के कारण फसल शतिक की इस्तिती में किर्सेकों को आर्थिक सहयता परदान की जाएगी इस वितिवर्ष में इस योजना के लिए हमने सौ करूर रुपे की रासी का प्रवधान किया है राज में पसुपालन को आजिविका का साधन बनाने हेतु मुखमंत्री पसुधन विकास योजना का सुबारम किया है इस योजना से अच्छादित होने वाले लाभुकों को सौ परतिसत तक के अनुदान देने का प्रवधान है जार्खन लोक सिवा आयोग द्वारा आयुजित की जाने वाली प्रिक्षाओं को लेकर कई बार अभियार्थियों से सिखाय तथा सुझा प्राप्त हो रहे थे समय पर प्रिक्षाओं का आयोजन ना होने तथा उन तथा कतिक अनिमेत्याओं को लेकर छाथ-चात्राओं कई बार आंदुलन करने के लिए मजबूर हुए है मैंने इन समस्याओं को गहराई से समिक्षा की और पाया कि जार्खन गठन के उपरांथ अब तक जार्खन लोगसेवा आयक दुवारा आयुजित की जाने वाली सिविल सेवा प्रिक्षा के लिए नियमावाली गठित ना होना इस विवादों का मूल कारन है इन समस्याओं के समधान है तु मेरी सरकार दुवारा दा जार्खन कंबाइन सिविल सर्विस एक्जामेशन रूल 2021 का गठन कर लिया गया है जार्खन लोग सिवा आयोक दुवारा अब परतेक वर्ष इस नियमावली के तहट सिविल सेवा प्रिक्षा का आईजित क्या जाएगा राज के युगाओं को रोजगार उपनब्द कराने किस्वर सरोच प्रात्मिक्ता है हमने चटी जेपिएसे के आधार पर अनुसांसित 326 अभियारतियों को नियुक्ति किया जार्खन नियाएक सेवा प्रिक्षा के अधार पर चैनित 100 अभियारतियों को सिविल सेवा सिविल जज के पद पर नियुक्ति किया है हमारी सरकार ने इस वर्ष को न्यूक्ति वर्ष घोसित किया है इस दिशा में करवाई परारम कर दी गई है विविन विभागों के अंतरगत उपलब रिक्तियों को सिग्र भरने हित्व करवाई करने के अस्वस्थ निर्देश सभी विभागों को दे दिया गया है हमारी सरकार की प्राथमिक्ता खिलाडी रास्टिय अंतरास्टिय अस्तर पर जारकन का नाम रोशन करते हैं राज में खेल परतिभाओं को निखारने के लिए राज गठन के बाद पहली बार 24 जीला कृड़ा बदादिकारी की निउक्ति की गई है राज में उत्रिस खिलाडियों की परतिभाओं को सम्मान देते हुए हमारी सरकार ने जारकन खिलाडियों खिलाडी सीधी निउक्ति नियमावली भी बनाई है इसके तहट राष्टी अस्तर पर पदक विजेता 40 खिलाडियों का चैन बिभीन बिभागों में खेल कोटा के अंतरगत सीधी नियुक्ति हिक्तु किया गया है परतिवस 50 खिलाडियों को सीधी नियुक्ति परदान की जाएगी राज के विकास में सभी वरगों की भूमी का बागीदारी सुनिश्चित करने के लिए हमारी सरकार द्वारा मुक्मंत्री रोजगार सिर्जन योजना चालुक की गई है इस योजना के अंतरगत लाभुक को अधिक्तम 25 लाग रुपे रिण दिये जाने का प्रावधान है जिसमें अनुदान 40 परतिसत की दर से या अधिक्तम 5 लाग रुपे में से जो कम रासी हो लाभुक को दिया जाएगा मनरेगा योजना के प्रारम के बाद राज में पहली बार मानव दिवस्रिजन करने के लक्ष को संसोदित कर 8 करोड से 10 करोड किया गया है जिससे राज दौरा प्रतम बार किया गया है अच्छी सिक्षा बेहतर रोजगार के नारे के साथ राज सरकार दौरा अस्सी उत्किस विद्याले तथा 325 परखंड अस्तरिय लीडर स्कूल के साथ साथ चार हजार 91 ग्राम पंचायत अस्तरिय आदर्स विद्याले की परिकलपना की गई है इस हेतु 1885 करोड रूपे की योजना स्विक्रित की गई है जारकन राजमें मेघावी आदिवासी चात्र चात्राओं को विश्व अस्तरिय सिक्षा के आउसर उपलप्त कराने के उद्देश से हमारी सरकार दौरा मरांगोंके जैपाल सिंग मुंडा परदेशिय चात्र विर्ती योजना 2020 के रूप में एक नई योजना प्रारम की गई है इस योजना के अंतरगत परतेक वस परतिभावन चात्षात्राओं का चैन चैनितकर United Kingdom of Great Britain and North Ireland में अवस्तित चैनित विस्विदाले संस्थाओं नों में चैनित कोर्स में उच अस्तरिय सिक्षा गरन करने है तू वित्य सहायता परदान की जाएगी सबके लिए आवास मातुकांची योजना के अंतरगत सहरी आवास विहिन लोगों को पक्का मकान उपलब्द कराने है तू एक लाग अठासी हजार आठ सो ब्यालिस हावासों की स्विक्रिति दी गई है लगभग बावन हजार पांस हावासों का ग्रिह परवेश कराया जा चुका है गाव के पिछड़ेपन को दूर करने तथा ग्रामिनों के जीवन अस्तर को उचा उठाने के लिए राज सरकार के प्रथम वर्षगाट के वहसर पर दिनांक 19.12.2020 को राज के सभी जीलों में कुल एक लाग लबारतियों को गिरी परवेश कराया गया है यह हम सब के लिए प्रस्णता का विशय है कि जार्खन राज को परधान मंतरी अवास योजना के उत्किस्ट कारे करने हैं तू समुदाइक सहभागिता के लिए विशेश प्रुसकार भी दिये गया है राज के सभी नागरीकों को सुद पेजल उपलब्द कराना सरकार की प्राथमिक्ता है आदिम जन जाती समुदाइक 251 लगू ग्रामिन पाइपलाइन जलापूर्ती योजना का क्रायूनेन किया जा रहा है इसमें लगभग 1249 अधत योजनाय पूर्ण कर ली गई है राज के अनुसुचित जन जाती बहुल तोलों में सुद पेजल की उपलब्दता सुनिस्चित करने के लिए मुकमंत्री जन नल योजना के तहद 12386 अधत लगू ग्रामिन जलापूर्ती योजनाओं का क्रिया जा रहा है जिसमें लगबग 7826 अधत योजनाय पूर्ण कर ली गई है प्रकृतिक ने जार्खन को कई सौगात दिये है प्रकृतिक के साथ साथ सामानजिस बना कर राना हमारा जीवन पद्दती रही है राज में प्रेटन के असीन संभावनाए है यहां मनोरम पहाड पहाड या जंगलों के साथ साथ पारसनात इवन बावा बैदनात धाम जैसे पवित्र धार्मिक अस्तल भी है इतना सब कुछ समेटे हुए अपने जार्खन को परेटन के छेतर में आगे बढ़ाने के लिए हम जल्दी नई परेटन नीती को लागू करेंगे संथाल प्रगाना छेत्र को समरित संस्कृती, विरासत को संरक्षित रखने तता छेत्रे संस्कृती गतिविदियों को विस्तार देने हित्तु राज के उपराजधानी दुमका में कन्वेंशन सेंटर का निर्वान कराया जा रहा है जिसे सिग्र ही जनता को समर्पित किया जाएगा या कन्वेंशन सेंटर अस्थानिय कलाकारों को मंच सुलब कराएगे संथाल प्रगाना छेत्र में स्वाज सुईदाओं को सुईद करने हित्तु दुमका में नवनिर्मित मेडिकल कॉलेज के लिए पांसो बेड अस्पताल का निर्मान कारिक प्रगती पर है इसे सिग्र ही पूरा कर लिया जाएगा सबों के लिए खाद्यान उपलब सुनिश्चित करने हित्तु मा जन्वरी 2021 से जारखन राज खाद सुरक्षा योजना प्रारम की गई है जिसके अंतरगत राष्ट खाद सुरक्षा अधिनियम से अना अच्छादीत 15 लाक लाबुकों को अनुदानित दर तथा एक रुपे परती किलो के दर पर पांच किलो चावल परतीमा उपलब कराये जा रहा है इस सब के लिए रोटी कपड़ा और मकान उपलब्धो या सोच के साथ हमारी सरकार कार कर रही है इस कड़ी में सोना सबरन दोती साड़ी वित्रन योजना की सुरुवात की जारी है इस योजना के अंतरगत 57 लाक परिवार को दोती लुंगी एवंग 1.5 दस रुपे की अनुदानित दर पर वित्रन करने की योजना है पूरु में मुकमंत्री राज ब्रिदा पेंसन योजना के तहट 3,65,000 ब्रिदों को पेंसन का लाप दिया जा रहा था लेकिन राज के विबिन छेतरों से अनेक पात्र ब्रिदों को इसका लाप नहीं मिलने की सिकायत लगातार आ रही थी इसको देखते हुए हमारे सरकार ने सरुभौमिक ब्रिद कल्यान योजना की सुरुवात की अब सभी ब्रिद जनों को परती माह 1000 रुपेंसन के रूप में बैंक हातों में उपलब्द कराई जाएगी हमारी सरकार गठन के उपरान मंत्री परसज के परतम बैठक में हमने यह संदेश दिया था कि महिलाओं की सुरक्षा और ससस्तिकरन को सरवच परात्मिक्ता सरकार की है राज की महिलाओं के ससस्तिकरन हेतु एक 181 हेलप लाइन की सुरुवात की गई है इस हेलप लाइन के द्वारा राज में किसी भी परकार की हिंसा से पिडित अथवा अन्य किसी परिस्थिती में फसे महिलाओं को अविलम साहता प्रदान किया जाएगा हेलप लाइन नंबर 181 एककरित हेलप लाइन है जो 24 गंटा और 7 दिन कारे करेगा इसके माद्यम से महिलाओं को पुलीस, विधिक सहायक, मेडिकल, एमूलेंस सेवा जैसे आपक कालिन सेवा उपलब्द कराई जाएगी महिलाओं को ये सारी साहता एक ही अस्थान पर उपलब्द हो इस उद्देश से सखी वन स्टॉप सेंटर का संचालन परतेक जीले में किया जा रहा है साथ ही इसके माध्यम से महिलाओं को विबिन सरकारी योजनाओं एवं कारियोन की जानकारी दी जाएगी महिलाओं को अवेद एवं अनेतिक व्यपार की रोक्थाम पिडितों के बचाओ पुनरवास पुर्ण समेकन एवं स्वधेश वापसी सुनिशित करने ही तु राज सरकार निरंतर प्रयास रत है इस नेमित संचालित उजवाला योजना के अंदर अंतरगत पलामू परमंडल मेदनी नगर एवं उत्री छोटानाक पुर्ण परमंडल मुख्याले हजारी बाग में उजवाला होम अस्तापित किया गया है अन्य तिन परमंडलों में हुजवाला होम सिख्र चालू किया जाएगा आपकी जारखंडी सरकार ने सरना धर्म कोट को जनगना में सामिल करने के लिए बिदान सभा में एक दिवस्य विसे सत्र बुला कर प्रस्ताप आरित कर केंदर सरकार को भेजा है होक, कुडुक, मुंडारी भासा को आठवी आनुसूची में सामिल करने के लिए भी राज सरकार की तरफ से केंदर सरकार को प्रस्ताप भेजा गया है महिला सस्तिकरन हेतु राज में करीब 2.57 लाग सकी मंडलों का गठन लगबग 32.2 लाग परिवारों को इससे जोड़ा जा चुका है राज के विकास में महिलाओं की भागीदारी सुनिसित करने के लिए सकी मंडलों को करीब 726 करूर रूपे चक्रियविद, नीधी, समुदाइक, निवेस, नीधी तथा 1824 करूर रूपे क्रेडिट लिंकेज के रूप में उबलब कराया जा चुका है इसके साथ ही आजी विकास सस्तिकरन हुनर अभियान के माध्यम से राज में 17 लाग परिवारों को आजी विकास के ससक्स माध्यम से जोड़ा गया है फूलो जानो आशिरवाद अभियान के अंतरगत विगत चार माह में राज की करीब 12,000 महिलाओं को हडिया दारू निर्मान एवंग बिक्री के कारी से मुक्त कराकर आजी विका के विबिन साधनों से जोड़ा गया है सकी मंडलों के दोरा निर्मित उत्पादकों को पलास ब्रांड के जरिये नई पहचान देकर करीब 2,000,000 महिलाओं की आमदनी की बढ़ोतरी सुनिसित की जा रही है अब तक 19,000,000 रुपे का करवार किया गया है राज गठन के उपरांद सभी विभागों के विभागवार समिक्षा के करम में मैंने ये महसूस किया कि राज सरकार को अपिक्षित राजस की प्राप्ति नहीं हो रही है कई अस्तर पर नितिगत पहल की आवसकता है तो कई जगह प्रसासनिक तंत्र में चुश दुरूस्त कराकर राजस की वृदिक की जा सकती है मैंने सभी विभागवा को असपस निर्देश दिया है कि राजस प्राप्ति को दुगुना करने के लक्ष के साथ अविलम कारे प्रारम कर दें जहां कहीं भी आवसक हो नई नीती बनाई जाए तता वर्तमान में लागू अधिनियम और विनियमो में आवसकता अनुसार संसोधन किये जाए आपकी जारखंडी सरकार नीजी छेतर में 75% पदों को अस्थानिये लोगों के लिए रक्षित करने जा रही है राज के लोगों की भावना के अनुरूप हम नई अस्थानी नीती परिभासित कर रहे हैं अल्प संख्यक बिद्जालेओं में के कर्मियों की नियुक्ती के लिए नियमावली बनाई जा रही है पुलिस भरती के लिए हम जल्द नियमावली ला रहे हैं बहुत सारे कारे हैं जिसे पूरा करते हुए राज की प्रगति के पत्वर आगे ले जाना है अंत में मैं पुना आप सबों को गड़ाए देता हूँ आईए हम सब मिलकर यह संकल पले जार्खन को सवारने में हम सब पूरी जिम्मेवारी और निस्टा से अपनी भूमिका का निर्वाहन करेंगे सम्मिधान के आदर्सों का के अनुरूप एक ऐसे जार्खन के निर्मान ने अपनी महती भूमिका निभाएंगे जहां उच नीच अमीर गरीब अगड़ा पिछड़ा का कोई भेद भाव ना हो तथा सबोग की गरीमाई जीवन को सरवांगिन विकास के लिए समुझीत तुसर प्रदान हो जै हिन जै जार्खन